वरिष्ट नागरीकों का संभाग स्तरी सहायक उपकरन का वित्रन करने दूर दरास से पहुंचे वृद्ध जन हुए परिशान वही आँख वा कान जाच के नाम पर सिर्फ पकड़ा दी गई है परची दुर्ग के रविशंकर स्टेडियम में बुधवार को आयोजित वरिष्ट नागरीकों का संभाग स्तरी सहायक उपकरन हितु चिनहंकन मुल्यंकन एवं वित्रन समारों के आयोजन में करीब 5000 से भी अधिक व्रद महिला वा पुरूर शामिल हुए जिसमें कुछ आँख कान व उल्यंकन के लिए गौर्टलावेकी संचालक समाच कल्यान संचनाले रैपूर के दिशाद निर्देश के बाद समाच कल्यान विभाग द्वारा आयोजित इस कारिक्रम में वरिष्ट नागरीकों को व्रद्ध वस्ता में होने वाली शारिदिक समस्याओं का निराकरन करने हेतु संभाग अंदर का समर्षत जिलों के वरिष्ट नागरीकों को उनकी आवशक्ता नुशार छड़ी चश्मा कृतिम दाद वीलचेयर आदी प्रदान करने संभाग इस तरी समारों का आयोजन किया गया अगर धरातल में बस नाम लिख परची देकर कान से पीडित लोग खाला कैंट के बात बोने अब चाम और लहीम दान करता रहा है। सूंचार की बार रोगत कर आप पड़ी है और वीलचेर हिसकंत कईुक उत hazid कि अच्छा सुनने के जो मशीन ने कान में उसके लिए अभी यह बो रहा है जाँ छोड़ेगी यहां पर और मसीन आपको जिस डिटिक से उसी के बेस्ट पे फिर रही चेक कराने के बाद मिलेगा करके कि अएक लबी यहां को चेक करी करके तो हम वहर थोड़ा उसी क्राव है तो वहीं से जंपस से बुलीन के जाओ इस करके तो फिर वहीं महला भला जय को लुकि कुछे करें सर दूर पढ़ी ता भोल आयल पढ़ी जब व्यत खराब है तो थोड़ा मजबूरी है तीसी कारण आना पढ़ी पास रती सर तो उत्रप रते हैं अच्छा रती अब जब हां काबरतिक दूरी आते हैं वो तो महला सब चीजों सुज़ा रती तो आहां तो आहीं अ अब यहां कदे में नहीं विया तेला हम का बता बाबा अभी अम रता पाल जाना अब सची भेजी से नगरा खोड़वा अंधा काना जाओ चश्मा दिहीं लाठी दिहीं अब जबाय के लाठी दिहीं अम अंदर नौ बजे के निकरें बस में अब हम ला जीहां भेजी किया हम रिद्धा कारी क्रेम हैं से कहता है हम वड़ हम लड़ चड़ी उड़ी मिली आखियो खीके चांच करें से कह रेशी है पंदरिया कमर था हमां नौ बजे शढ़ है नब बजे निकला है इसके साथ ही शिवीर में लगे इस टालो पर सिर्फ नाम लिख पर्ची बनाई गई जिसके बाद कारेक्रम में पहुंचे अतिथियों के हाथों सिर्फ छडी का वित्रण कराया गया जिसके बाद बाकी बैठे बुजूर्ग सिर्फ अपने इंतजार में कोई कान की मशीन तो आँख की परिशानी लिए बैठा वा भटकता रहा राज में प्रतेक संभाग में ये कारेकरम चाड़ रहा है 20 तारी को हमारे राकुर में हुआ उसी तरह आज 22 तरह को यहां पर चिन्हांकन परस मुल्यांकन सीविर है बरिशनागरी को पर जैसे कम जानते हैं कि ब्रीध हो अस्ता होने पास कुछ नुकुछ समस्य हमारे आती है तो हमारे जो सासन है अब सासन की मुख्या है उन्होंने भी चाहाए कि बरिशनागरी को ज स्थिरिया वर्कस आप रखा है जिसमें तीन हमारे अस्तिवाधित के काउंटर है चार नेतर के काउंटर लगे हैं और चार दात के लिए हैं एक अर्विदिक को अलग का है एक जनरल प्रीशन का है और नकली हाथ पर से राइपुल से भी आए हुए हैं इस परह से इनके लि सारा यहां वरिष्ट नागरीकों का सहया करन का वित्रन और चिन्हांकित कर रहे हैं अभी आप देखी रहें कि इतनी भीड़ है पूरे संभाग से यहां हमारे स्टेडियम में सब उपस्थित हुए हैं और यह बहुत बड़ी बात है हमारी सरकार जो एक परिवार की तरह जन है उनका भी यहां चिन्हांकित कर रहे हैं और चिन्हांकित करने के बाद उसक्ता है उनका वित्रन फीडर से किया जाएगा और यह मंज के माध्यम से हमारे प्रदेश के मुख्या और उनके पूरी टीम को बढ़ाई देते हैं क्योंकि हमारे वरिष्ट जनों का सम्मान एक बहुत बड़ी बात है बोलते ना सियान की सेवा करना सबसे बड़ा है तो वैसी हमारे मुख्यमंत्री जी हमारे जो वरिष्ट जनी हैं उनके सेवा के लिए हमेशा तत पर है और यह सब कारकम हो रहा ह अब हैं कि जो चाड़ी की हैं उनको चड़ी वितरन किया रहा है और मानी चल रहा है पर इक要 शू façon के बात पिर उनको पिर लुगत बनी जैसे चसमा अभी रूप रहता है यासे करने से आयोजन में भी ठोड़ा सा जिस तरह से 36 शाशन दौरा वरिष्ट नागरिकों को वरद अवस्था में होने वाली परेशानी का एसास होने को लेकर संभाग इस तरी आयोजन कर उन तक स्विधाय पहुंचाने का अवसर दिया वहीं क्या ये सब उनके इस्थानी निवास या जिला इस्तर पर भी तो हो सकता था फिर इतना खर्च कर बदलते मौसम में 100-100 किलोमेटर दूर दराज से इन बुजूर्गों को परिशान होने की जहमत क्यों कराई अब देखना होगा कि इस आयोजन में पहुंचे सभी लगब के साधन मिले या सिर्फ छड़ी का जादू दिखाकर इनका समय बर्बात किया ग्रेंड एशियन न्यूज के लिए दूर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट